Good morning students, welcome to online GK class and today we will study lesson 28. It's our classical dances. Classical means शास्त्रीय नृत्य, हमारे शास्त्रीय नृत्य। तो हमारे देश में विभिन्न प्रकार के शास्त्रीय नृत्य किए जाते हैं जो अलग अलग राज्यों से संबंधित हैं और शास्त्रीय नृत्य एक बहुत ही स्लो मोशन में किए जाने वाला डांस फॉर्म है जिसमें विभिन्न मुद्राओं का प्रयोग किया जाता है। इसमें मुद्राएँ मुख्य होती हैं और हम अपने जो एक्सप्रेशन होते हैं, वो जो अपनी अभिव्यक्ति होती है, जो कुछ भी हम कहना चाहते हैं, उसके लिए हम अपनी आँखों का, अपने हाथों का इस्तेमाल करते हैं और वो अपनी, उसके ज़रिए हम अपनी अभिव्यक्ति देते हैं। इसमें एक्सप्रेशन जो होता है, वो बहुत ही इम्पोर्टेंट होता है। तो हमारे देश में विभिन्न प्रकार के क्लासिकल ये डांस हैं और इनसे रिलेटेड यहाँ पर कुछ स्टेट दिए गए हैं। आपको बताना है कि किस स्टेट का कौन सा क्लासिकल डांस फॉर्म है। Okay, let's see what we have to do in this lesson. Eight main classical dance forms of our country are shown below. यहाँ पर हमारे देश के कुछ मुख्य आठ क्लासिकल डांस फॉर्म दिए गए हैं and we have to match them correctly to the state of their origin by drawing lines. और हमें क्या करना है, हमें उन्हें मैच करना है, यानी कि जो डांस फॉर्म है वो किस राज्य से संबंधित है, कहाँ से उसका आरंभ हुआ है, किस राज्य से उसका आरंभ हुआ है। ठीक है, तो चलते हैं। Let's see first one, Kathakali. Kathakali ये किस स्टेट से है रिलेटेड? केरला से। ओके, तो आपको मैच करना है केरला। नेक्स्ट वन भरतनाट्यम। भरतनाट्यम किस स्टेट का डांस फॉर्म है? आपको तमिलनाडु। ओके, तमिलनाडु से इसको मैच करना है, Bharatanatyam Tamil Nadu. <clears throat> Sorry, third one Mohiniyattam. Mohiniyattam ये भी हमारे केरला स्टेट से रिलेटेड है, तो आपको इससे मैच करना है। ओके, यहाँ पर भी देखिए दिया गया है केरला लास्ट में, Mohiniyattam Kerala. Next one <clears throat> Kathak. Kathak कहाँ का डांस फॉर्म है? उत्तर प्रदेश। तो आपको किससे मैच करना है इससे? उत्तर प्रदेश। ओके, कथक सबने सुना होगा, कथक हमारे उत्तर प्रदेश का पॉपुलर क्लासिकल डांस है। फिफ्थ वन ये क्या है? सत्रिया। ये भी एक डांस फॉर्म है क्लासिकल, तो ये किससे रिलेटेड है, किस स्टेट से? आसाम। आपको किस पे मैच करना है? आसाम से। नेक्स्ट वन मणिपुरी। इसका नाम से ही हमको पता लग रहा है कि हमारा ये एक स्टेट है मणिपुर, वहाँ का जो क्लासिकल डांस फॉर्म है वो उसे हम मणिपुरी कहते हैं। ओके, And next one Kuchipudi, ठीक है, कुचिपुड़ी। तो ये किस स्टेट का क्लासिकल डांस फॉर्म है? ये है आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश का ये डांस फॉर्म है, आपको इससे मैच करना है। And last one Odissi. Odissi ये भी नाम से ही क्लियर है, उड़ीसा में, उड़ीसा स्टेट में ये हमारा ओडिसी पॉपुलर क्लासिकल डांस है, ठीक है। तो आपको इससे मैच करना है और आप फिर इसको एक बार लिखेंगे, फिर से लर्न कर लेंगे कि किस स्टेट का कौन सा डांस फॉर्म है। Okay, and in your copy you have to write like this. Okay, देख लीजिए मैच द फॉलोइंग, और यहाँ पर एक तरफ क्या लिखेंगे आप, क्लासिकल डांस फॉर्म, और यहाँ पर हो जाएगा हमारा स्टेट, ठीक है, क्लासिकल डांस फॉर्म, यहाँ पर हो जाएगा हमारा स्टेट। तो first one Kathakali Kerala, Bharatanatyam Tamil Nadu, Mohiniyattam Kerala, again Kathak Uttar Pradesh, Sattriya Assam, Manipuri, Manipuri, ठीक है, मणिपुर एंड ओडिसी उड़ीसा से रिलेटेड है, एंड कुचिपुड़ी ये हमारा आंध्र प्रदेश। ओके, तो students you have to do your homework in your copy like this. Okay, and here Indian classical dances are based on Natyashastra. जो हमारा भारतीय शास्त्रीय नृत्य है वो नाट्य शास्त्र पर, अ, आधारित है और भारत के जो, अ, लेख हैं, आलेख हैं जो भी, वो संस्कृत में लिखे गए हैं और किसके द्वारा? भरत मुनि के द्वारा संस्कृत में, एंशियंट इंडियन से, जो भारत के एक, अ, बहुत ही ज़्यादा, अ, साधु व्यक्ति थे भरत मुनि, उनके द्वारा लिखा गया था। And all the classical dances, dances use mudras. अभी हमने आपको बताया कि जितने भी शास्त्रीय नृत्य हैं उसमें मुद्रा का एक बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका होती है। मुद्रा से ही ये संबंधित होते हैं या हैंड साइन, हाथ की जो मुद्राएँ होती हैं, ये सभी में एक्सप्रेशन देने के लिए ये कॉमन होता है, ठीक है, सभी में यूज किया जाता है। So students, today you have to do, uh, this work in your homework. Okay, thank you.